Welcome to our channel pharma lecture. So guys, कैसे हो आप सब? इस वीडियो में हम देखेंगे Edge runner mill के बारे में, बहुत ही सिंपल वे में देखेंगे गाइस, और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके साथ गाइस एंड रनर मिल भी पूछा जाता है, तो इस वीडियो में सिर्फ इसको कवर करेंगे और बहुत ही सिंपल वे में देखेंगे और ईजी वे में देखेंगे ताकि आपको एक ही बार में पूरा अच्छे से समझ आ जाए। तो गाइस सबसे पहले इसका principle, construction, working, advantage, disadvantage complete discussion करेंगे। तो उससे पहले प्रिंसिपल देख लेते हैं। अब जो Edge runner mill का प्रिंसिपल है ये वर्क करता है क्रशिंग और शेयरिंग पे। तो ये तो सिंपल सा है, क्रशिंग आपको मालूम है, शेयरिंग भी आपको गाइस इजीली मालूम ही है। तो आते हैं इसका कंस्ट्रक्शन पे। यहाँ पे कंस्ट्रक्शन पे ये समझना है कि सबसे नीचे की साइड में आप ये देख रहे हो ये बेस होता है, और ये बेस क्या काम करता है, तो ये बेस सपोर्ट का काम करता है बेड और ये रोलर का। यहाँ पे जो रोलर है ये मेटल का बना हुआ रहता है, यानी कम्प्लीटली ये मेटल बॉडी होता है। और ये क्या होता है कि हाई स्पीड में रोल करता है, वो हम वर्किंग में देखेंगे। और इसके साथ सॉफ्ट अटैच होता है, और जो हमारे मटीरियल्स यानी जो भी हम साइज रिड्यूस करने के लिए पुटअप करेंगे फीड को, यहाँ पे हम लोग बेड के ऊपर पुटअप करेंगे, जिसकी वजह से क्या होगा, ये रोलर स्टार्ट होगा और यहाँ पे यहाँ पे क्रशिंग करना स्टार्ट कर देगा। तो ये हम लोग किस में पढ़ेंगे, वर्किंग में। तो वर्किंग देख लेते हैं इसका। The materials which we need size reduce is place on the bed. तो ईजिली हमने बेड पे रख लिया जो भी मटेरियल्स को हमें क्रश करना है, सो साइज रिड्यूस करना है। तो उसके बाद क्या होगा कि जो रोलर होगा वो हाई स्पीड पे अपना वर्क करना स्टार्ट कर देगा, और साथ ही साथ जो बेड होता है वो भी रिवॉल्व होना उसी टाइम पे स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा कि ड्यू टू क्रशिंग, अब क्रशिंग होने की वजह से नॉर्मल है कि मटेरियल का साइज जो है वो रिड्यूस होना ही होना है। उसके बाद जो स्क्रैपर होगा उस वो हेल्प करता है कि जो भी हमने मटेरियल्स वहाँ पे क्रश हो रहे हैं तो वो इधर उधर बिखर रहे हैं, अच्छे से ना हो पा रहे हैं, तो उसको वो क्या करेगा, रिटर्न उसी के अंदर डाल देगा कि दोबारा अच्छे से यहाँ पे लाइक जो भी मटेरियल्स, क्या होगा कि यहाँ पे बहुत सारे मटेरियल्स हैं तो ये रोलर इनके ऊपर क्रश करना स्टार्ट करेंगे, जिसकी वजह से ये साइड साइड में फैल जाएंगे। तो स्क्रैपर्स का हम यूज़ इसीलिए करते हैं कि इन सबको आपस में इकट्ठा कर दें, जिसकी वजह से ईजिली यहाँ पे क्रश हो पाए। सो यही है इसका वर्क, और गाइस इतना ही है। उसके बाद क्या होगा कि जैसे ही देखेंगे कि हाँ कि अब हमारा साइज़ रिड्यूस हो चुका है, नॉर्मल सा बात है कि उसको रिमूव कर लेना है, मशीन को ऑफ कर देना है। Advantages, disadvantages. Advantages कि बहुत ही मतलब कि पाउडर फॉर्म में जो हमें मटेरियल्स है वो मिलते हैं, और स्ट्रक्चर इसका सिंपल होता है, मीन्स कहीं भी ईजिली हम पुटअप कर सकते हैं इसको। यूज़ करने में एकदम सिंपल है, आपको कोई दिक्कत होगा नहीं यूज़ करने में। नॉर्मल से आपने देखा मशीन को ही स्टार्ट करना है बस, और बाकी तो रोलर्स अपने से वर्क करना स्टार्ट कर देंगे। और कोई भी मतलब कि ज़्यादा मुश्किल नहीं है हमें सफाई वफाई करने में, ईजिली आप इसको सफाई कर पाओगे। यानी कि कोई कोई मशीन होता है ज़्यादा इधर उधर सफाई करो, बट ये disadvantages इसके थोड़े ज़्यादा हैं, लाइक नॉइस, थोड़ा नॉइस पॉल्यूशन यानी नॉइस नॉइजी होता है। जब हम मशीन को ऑन करेंगे तो थोड़ा आपको ज़्यादा साउंड आएगा, जिसकी वजह से ये नॉइस पॉल्यूशन कॉज करेगा। उसके बाद chances of contamination of product, यानी अब देख रहे हो गाइस ये मशीन है, कहीं से भी पैक तो है नहीं, अब पैक नहीं है तो एयर्स में बहुत सारे आपको गाइस मालूम ही है डस्ट डस्ट आकर के हमें प्रोडक्ट में कंटामिनेट हो सकते हैं। नेक्स्ट वन इज ये स्टिकी मटेरियल के नहीं होता, बहुत ही कम मशीन्स होते हैं, या आप पॉइंट एवरी मशीन्स में लिख सकते हो जो भी मिल होते हैं उन सब में कि disadvantages में कि स्टिकी मटेरियल ये नहीं है और इस के लिए ये नहीं है, और हाई एनर्जी कंजप्शन यानी एनर्जी इसको ज़्यादा चाहिए होता है। तो गाइस देख लिया आपने कितना सिंपल वे में ये कंप्लीट अप हो गया टॉपिक। तो ऐसे ही वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो अच्छे लगे हो तो लाइक कर दो, और गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और कमेंट करके बताओ आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए।